Hello my dear students, स्वागत है आप सभी के आपके अपने ही परिवार Ravin ki Pathshala पे। और जितने भी लोग bihar police की तैयारी कर रहे हैं सबको पता होना चाहिए कि आपका एग्जाम डेट जारी कर दिया गया, 24 सितंबर से आपका एग्जाम है। तो अब घबराने हड़बड़ाने से कोई फायदा नहीं है, अब आपको तैयारी करना पड़ेगा प्रैक्टिस सेट से। आप सभी से हम वादा किए हैं कि प्रैक्टिस वर्कबुक किरण पब्लिकेशन का 25 सेट ये और 25 सेट प्रीवियस ईयर, इतना यदि आपको हम रटा देंगे ना तो गारंटी है कि आपका एग्जाम इतना ही से आ जाएगा। तो यह बुक आपके पास होना चाहिए। सॉल्यूशन मेरे साथ देखेंगे साइंस का, मैथ का, और जो बच जाएगा सब्जेक्ट हिंदी इंग्लिश वो पियोन वाला आप कर लेंगे, और बाकी जो बच जाएगा वो प्रैक्टिस सेट से घस दीजिए, याद कर लीजिए, रट जाइए, और इसी में से आपका प्रश्न फंस जाएगा, उसके बाद आपका एग्जाम निकल जाएगा और आप रेडी रहिए फिजिकल के लिए। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा लेट नहीं करेंगे। सब मैथमेटिक्स से, मैथमेटिक्स का सबसे पहला प्रश्न सेट संख्या 5 का ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है प्रश्न में? प्रश्न में लिखा गया है कि 3 मिनट 20 सेकंड के लिए टेलीफोन का बिल 35.5 रुपया होता है, तो 5 मिनट 30 सेकंड में टेलीफोन का बिल क्या होगा? रुपये में दशमलव के एक स्थान तक पूर्णांक में आपको बताना है। सो इजी प्रश्न है, देखकर घबराइए नहीं। 3 मिनट 20 सेकेंड और कुल मिलाकर के बात करें तो 3 मिनट 20 सेकेंड का मतलब हुआ, अगर सबको सेकेंड में कन्वर्ट कर लेंगे तो 3 मिनट का मतलब छतरी का अठारह, एक सौ अस्सी सेकेंड और 20 सेकेंड 200 सेकेंड, मतलब ये बात को हम कितना बोल सकते हैं, 200 सेकेंड बोल सकते हैं। तो 200 सेकेंड में जो आपका बिजली, क्या बिजली बिल है क्या, टेलीफोन बिल जो लग रहा है वह लग रहा है आपको पैंतीस रुपया पचास पैसा। कितना? पैंतीस रुपया पचास पैसा। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं कि पैंतीस रुपया पचास पैसा को आप डायरेक्ट पैंतीस सौ पचास पैसा बोल सकते हैं, पैंतीस सौ पचास पैसा डायरेक्ट, ताकि दशमलव हट जाएगा। 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, किसी भी रुपया को कन्वर्ट करने के लिए पैसा में 100 से मल्टीप्लाई, यानी कि 200 सेकेंड में 3550 पैसा लगता है। और हमें यह बताना है कि अगर हम 5 मिनट 30 सेकेंड में टेलीफोन का बिल क्या देगा, मतलब अगर 5 मिनट 30 सेकेंड हम यूज करेंगे टेलीफोन को तो कितना बिल आएगा। तो 5 मिनट का मतलब छः पच्चीस तीस, यानी कि 300 सेकेंड, 330 सेकेंड ये हो गया। ये कितना हो गया, 330 सेकेंड। तो 200 सेकेंड का दिया गया है, हमको चाहिए 300 सेकेंड का। तो क्या करेंगे, 3550 डिवाइड कर देंगे अगर 200 से, तो एक सेकेंड का मान निकल गया। लेकिन हमें चाहिए 330 सेकेंड, सॉरी यहाँ पे 330 होना चाहिए, हमें चाहिए 330 सेकेंड का।
और ये जो मान आएगा यह आएगा आपका पैसा में, लेकिन आंसर जो यहाँ पे दिया गया है रुपया में दिया गया है। तो किसी भी पैसा को रुपया में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, सौ से डिवाइड कर देते हैं, यानी कि गुने एक बटा सौ। अब देखिए कहीं पे आपको दशमलव नजर आ रहा है, नहीं आ रहा है। जब दशमलव नहीं नजर आएगा तो आपका मन विचलित नहीं होगा। अब कटिंग कुटिंग स्टार्ट कर दीजिए। आप सभी को पता है कि ये डबल जीरो है तो एक से एक ऐसे उड़ जाएगा। उसके बाद अगर और काटेंगे हम तो क्या कर सकते हैं कि चार के पहाड़ा में, पाँच के पहाड़ा में काट लीजिए चालीस मरतबे, और पाँच के पहाड़ा में पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच कम पाँच, इकहत्तर बार में कट जाएगा। क्या और कटेगा यह? तो नहीं कटेगा। इकहत्तर गुणे तैंतीस करेंगे तो तैंतीस गुणे एक, तैंतीस के तीन हासिल तीन, तैंतीस सते दो सौ बाईस, दो सौ इक्कीस, तीन सते इक्कीस और दो तेईस, दो सौ इकतीस, दो सौ इकतीस और तीन, दो सौ चौंतीस। अब बाटा में कितना हो गया? चालीस। अब ये चालीस से डिवाइड करने का बारी है। जब चालीस से डिवाइड कीजिएगा तो चालीस पच्चे दो सौ, बच गया कितना? चौंतीस पर तीन, तो चार सत्ते अट्ठाईस, दो सौ अस्सी, चार अट्ठे बत्तीस, तीन सौ बीस। तो यहाँ पे देखिएगा तो चार पच्चे चालीस पच्चे लगाए दो सौ, तो बच गया चौंतीस, यानी कि तीन तैतालीस। तो चार सत्ते अट्ठाईस ने लगा के हम चार अट्ठे बत्तीस, तीन सौ बीस लगा देंगे। ये आपका मामला है डिवाइड करने का। जब डिवाइड करेंगे तो क्या मरतबे चार अट्ठे बत्तीस यानी कि आठ दशमलव, यहाँ से घटाएंगे तो तीन और ये हो गया दो, तेईस आ जाएगा। फिर दशमलव लगा के पर जीरो उतारेंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस, दो सौ अस्सी, चार अट्ठे बत्तीस, नहीं चार सत्ते अट्ठाईस दो सौ अस्सी तो नहीं लगा पाएंगे, चार छक चौबीस, दो सौ चालीस भी नहीं लगेगा, चार पचे बीस, अंठावन दशमलव पाँच मरतबे लगेगा, यानी कि और थोड़ा सा आगे बढ़ेगा। अगर चा-, चालीस पचे दो सौ लगाएंगे तो ये आ जाएगा इसे, और ये आ जाएगा जीरो तीन, और ये दशमलव है तो फिर जीरो दीजिएगा, चार चालीस सते दो सौ अस्सी डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे दो सौ अस्सी आएगा, घटा के आप बीस आएगा, और काटेंगे तो यह पाँच बार में कट जाएगा, चालीस पच्चीस दो सौ, यानी कि देखे तो अंठावन दशमलव पाँच सात पाँच आया है, लगभग लिखना है। तो ये संतावन है तो इसको हम साठ बना सकते हैं क्योंकि साठ के नज़दीक है, ये साठ के नज़दीक है। इसका मतलब अंठावन दशमलव हम छः जीरो ना लिख करके हम अंठावन दशमलव छः लिख सकते हैं। करेक्ट आंसर is one. कुछ नहीं, आपको इतना में चालीस से डिवाइड कर लेना बस। हम मुजबानी कर लें, आप लिखित रूप में कर लेंगे, जैसे आपको आता है वैसे कर लीजिएगा।
उम्मीद है कि बात समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है प्रश्न में? तो प्रश्न में लिखा गया है, प्रश्न संख्या 92, कि 2 सेंटीमीटर त्रिज्या एवं 2 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले लंब वृत्तीय बेलन का आयतन घन सेंटीमीटर में क्या होगा, जहां पे पाई का मान बाईस बटा सात लेना है। अब सबको पता है कि जो लंब वृत्तीय बेलन होता है यानी कि बेलन, उसका जो आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, यानी कि एक बटा तीन पाई का मान दिया गया है लिखने के लिए बाईस बटे सात, दो सेंटीमीटर त्रिज्या है, आर का स्क्वायर यानी कि डायरेक्ट हम चार लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर चार, और गुणे एच का मान दो दिया गया है। काटने में तो आप माहिर होंगे, अगर माहिर ना होंगे या माहिर होंगे भी तो काटने का कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आंसर बाटा में दिया गया, कहीं दशमलव में नहीं दिया गया। तो गुना कर दीजिए ना ऊपर से ऊपर, चार दूना आठ, आठ को बाईस से गुना कीजिएगा तो बाईस अठे एक सौ छिहत्तर बट्टा में सतिया इक्कीस, कहीं पे नजर आ रहा है, ये आ रहा है कितना सेंटीमीटर क्यों लिख सकते हैं, करेक्ट आंसर is दो। कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे, फार्मूला वेस्ट है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न डियर ये रहा आपके सामने 93। प्रश्न संख्या 93 में क्या दिया गया है? तो प्रश्न संख्या 93 में दिया गया है चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो चौदह, तीस और बयालीस से विभाजित है। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करना है। आप यही करेंगे कि चार अंकों की सबसे बड़ी या नौ बड़ी संख्या नौ नौ नौ, चार बार नौ लिखिएगा, ये सबका एलसीएम से डिवाइड कीजिएगा, फिर जो शेष फल आएगा उसको घटाइएगा। लेकिन इतना करने की ज़रूरत नहीं है। आपको करना क्या है, डायरेक्ट जांच लेना है। चौदह का मतलब कि वह संख्या दो और सात से भाग लगना चाहिए, तीस का मतलब वह संख्या छः गुने पाँच से लगना चाहिए, बयालीस का मतलब छः गुने सात से। अब देखिए सब में से किसी का रूल आप पहले अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई संख्या पाँच से डिवाइड लगेगा तो उसका अंतिम में जीरो या पाँच होना चाहिए, तो ये आठ वाला तो पहले गलती हो गया, मारा पड़ गया ये। अब कोई संख्या में दो से भाग लगना चाहिए या छः से, जब कोई भी संख्या में दो से भाग लगना चाहिए तो अंतिम में जीरो, दो, चार, छः, आठ होना चाहिए, ये सब है। पाँच के कारण यह कटा है। अब हम छः से बात करते हैं तो छः का मतलब तीन गुने दो, यानी कि उस सभी संख्या को जोड़ देंगे तो तीन से भाग लगना चाहिए सभी संख्या के अंकों का योग। नौ आठ सत्रह, सत्रह सात चौबीस, ये चौबीस में तीन से भाग लग जाता है, संभावना है होने का इसको। नौ आठ सात पंद्रह नौ चौबीस, ये इसको भी संभावना है, लेकिन आठ आठ सोलह नौ पच्चीस, ये पच्चीस में तीन से भाग कभी नहीं लगेगा, तो ये ऑप्शन गलत हो गया।
अब दो से हम जांच लिए, छः से जांच लिए, पाँच से जांच लिए, अब अंतिम में सात से जांचने का बारी। अब सात से आप डायरेक्ट डिवाइड करके जांच लीजिए, जो लग गया, अगर मान लेते हैं इसमें भाग देते हैं, लग गया एक बार में तो सही है, और नहीं लगा गलती भी हो गया तो इसको छोड़ के ये सही हो जाएगा। इसमें अगर हम सात से डिवाइड करते हैं तो सात एक कम सात बच गया दो और आठ सात चौक अट्ठाईस, सात एक कम सात ऐसे कट गया, कट गया तो ये सही है, आई नहीं कटेगा तो गलती हो गया। तो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस ऑप्शन से ही दो पार्ट में तोड़ लीजिए, डिवाइड रूल से आप चेक कर लीजिए कौन लग रहा है कौन नहीं लग रहा है, जो नहीं लगेगा गलत हो जाएगा, जो लगेगा वो सही हो जाएगा। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है कि दो क्रमिक छूट मिल जाने से सीमा को दो सौ रुपये के अंकित मूल्य वाली एक कमीज एक सौ तिरपन में मिल गई। यदि दूसरी छूट पंद्रह परसेंट की थी तो पहली छूट आपको बतानी है। सो इजी प्रश्न है। एमआरपी कितना है? दो सौ रुपया। पहला छूट कितना का है या दूसरा छूट पंद्रह परसेंट का। तो कोई भी चीज़ का पंद्रह परसेंट छूट मतलब पचासी परसेंट पर बेचना। ये पचासी कहाँ से लाते हैं? सौ में से जितना छूट रहता है उतना घटा देते हैं। तो हमको पहला छूट पता नहीं है, तो हम यह मान के चलते हैं कि पहला जो छूट है, पहला छूट उसको हम मान के चलते हैं एक्स परसेंट है, यानी कि सौ माइनस एक्स परसेंट करेंगे, सौ माइनस एक्स बटा सौ करेंगे। जैसे हम पंद्रह परसेंट का छूट था तो सौ में से पंद्रह घटा दिए, डिवाइड सौ कर दिए, तो सौ में से एक्स घटा के सौ कर देंगे, तो ये एक्स परसेंट का छूट है, सौ माइनस एक्स डिवाइड एक्स सौ। और यह दोनों छूट देने के बाद इसको मिल जाता है वन फाइव थ्री में। ये आपस में क्या हो गया? बराबर। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। जब इतना समझ में आ गया तो डबल जीरो से नहीं काट सकते हैं, और आपको पता होना चाहिए कि गुना में है तो सत्रह के पारा में सत्रह नामा तिरपन्ना से सत्रह पचे पचासी और पाँच के पहाड़ा में है बीस। कुल मिलाकर के अगर बात करें तो यहाँ पे और कोई कटेगा, दो के पहाड़ा में दो दहाई के दस। कुल मिलाकर देखें तो इधर सौ माइनस एक्स बराबर नौ दहाई के नब्बे, यानी कि अगर हम एक्स की बात करें तो नब्बे माइनस सौ, यहाँ पे माइनस एक्स बचता, माइनस से माइनस गायब होगा और एक्स बराबर बच जाएगा दस। तो फाइनली पहली छूट दस परसेंट का। समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। सो इजी प्रश्न है, बशर्ते आपको पता क्या करना है कि जब एक्स परसेंट का छूट देंगे तो लिखने का तरीका क्या होना चाहिए, बराबर कर देंगे, आंसर सामने है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। कोई दिक्कत होगा तो बता दीजिएगा, ठीक ना। कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, ग्रुप भी है, टेलीग्राम चैनल भी है, अब मेरा व्हाट्सअप नंबर भी आपके पास होगा तो बता सकते हैं। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या लिखा गया है, श्री श्री राम ने सावधिक जमा में चौदह हजार रुपये का निवेश किया, परिपक्वता पर उन्हें कितनी धनराशि मिलेगी यदि उन्होंने छह माह के लिए बीस परसेंट प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज पर तिमाही रूप से संयोजित निवेश किया है। तो इजी बात है। कैसे इजी बात है, यहाँ पे प्रिंसिपल की बात करें तो प्रिंसिपल है आपका चौदह हजार रुपया। टाइम की बात करें तो मात्र सिक्स मंथ, सिक्स मंथ की पैसा रखते हैं। रेट की बात करें तो बीस परसेंट पर ईयर है और बीस परसेंट पर ईयर है, लेकिन यहाँ जो ब्याज उनको लेना है तिमाही रूप से संयोजित है, मतलब तीन महीना पर उनको ब्याज चाहिए। तो रेट जो है बीस परसेंट प्रत्येक साल है, मतलब बारह महीना का बीस परसेंट रेट हुआ। ये बारह महीना का कितना हुआ, बीस परसेंट, ये आपको मिलेगा इंटरेस्ट। लेकिन हमको तीन तीन ही महीना पर ब्याज चाहिए, इसका मतलब हुआ कि हम इधर चार से डिवाइड कर देंगे, इधर भी चार से डिवाइड कर देंगे, तो तीन महीना का काटने के बाद तीन महीना में इंटरेस्ट कितना मिलना चाहिए, पाँच परसेंट, मतलब उसको पाँच परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा प्रत्येक तीन महीना पर। तो रियल में ये इंटरेस्ट अब नहीं रहा, अब इंटरेस्ट बदल गया, बीस परसेंट कट के यह हो गया पाँच परसेंट पर तीन मंथ और छः महीना टाइम है। तो ब्याज कितना बार मिलेगा हमको जरा ये बताइए। पाँच परसेंट मिल रहा है ब्याज, छः महीना में कितना बार मिलेगा, जब तीन तीन महीना पर चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ा जाएगा तो दो बार मिलेगा। निकालने का बहुत आसान तरीका है, बिना कोई कैलकुलेशन के, दो बार मिलेगा तो दो लाइन पार दीजिए। चौदह हजार का पाँच परसेंट पहला तीन महीना मिलेगा, तो चौदह हजार का पाँच परसेंट निकालेंगे तो सात सौ होता है। ये पहला तीन महीना, ये दूसरा तीन महीना, फिर चौदह हजार का पाँच परसेंट मिलेगा सात सौ, और फिर यहाँ पे मिलेगा इसका पाँच परसेंट पैंतीस, सबको जोड़ेगा तो सात और सात चौदह सौ पैंतीस हो गया। यानी कि जो ब्याज होना चाहिए वह चौदह हजार का ब्याज चौदह सौ पैंतीस होना चाहिए चक्रवृद्धि ब्याज। लेकिन परिपक्वता पर कितना पैसा मिलेगा ये बताना, यानी कि टोटल आपको बताना है मिश्र धन। तो टोटल मिश्र धन यानी कि अमाउंट, अमाउंट के बारे में बात करें तो प्रिंसिपल प्लस सीआई, प्रिंसिपल चौदह हजार है और मन ही मन इसमें चौदह सौ पैंतीस जोड़ेंगे तो चौदह एक पंद्रह, पंद्रह हजार चार सौ पैंतीस होना चाहिए। करेक्ट आंसर इज चार। कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई आदमी चाहेंगे तो दो बार के लिए जो ब्याज मिलता है उसको हम पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच का स्क्वायर बटा सौ यानी कि दस दशमलव दो पाँच परसेंट ब्याज मिलता, तो डायरेक्ट हम चौदह हज़ार का दस दशमलव दो पाँच परसेंट निकालते तो इतना ही निकल के आता। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, लेकिन उसमें कैलकुलेशन तगड़ा है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उम्मीद है कि बात समझ में आ गई होगी, अगर नहीं आई होगी तो बता दीजिएगा हमको, ठीक ना। लाइव क्लास लेकर आएंगे आप लोगों के लिए ताकि सब कुछ आप पूछ पाएँ।
प्रश्न संख्या 96, 18 व्यक्तियों ने 7 दिनों में जहाज का एक मॉडल बनाया, 15 व्यक्ति उस मॉडल को बनाने में कितना समय लगेगा? कुछ करना है, 18 व्यक्ति 7 दिन मॉडल तैयार, यही तैयार मॉडल को 15 व्यक्ति मिलकर कितना दिन में बनाएगा, यही तो करना है। दोनों मॉडल ही सेम है तो बराबर कर दिए। ये 15 से इधर काट सकते थे लेकिन ये कटेगा नहीं, डिवाइड में आ जाएगा। तो ये 18 गुने 7 डिवाइड आ जाएगा 15 बराबर में एक्स दिन। यहाँ से अगर आप ध्यान देंगे पाँच के तीन के पारा में तीन सौ अठारह तीन पच्चीस पंद्रह, मतलब छः सत्ते बयालीस बट्टा पाँच बराबर एक्स। जब इसको काटेगा तो आठ दशमलव कुछ, पाँच अट्ठे चालीस और बच गया दो जीरो, पाँच चौका बीस, आठ दशमलव चार दिन लगेगा। ऑप्शन 3 कर लेंगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं ऐसे प्रश्न में। अब डियर देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 97। प्रश्न संख्या 97 में क्या दिया गया है कि श्रीमती विद्या एक निश्चित दूरी तक पैदल जाने एवं दौड़ कर वापस आने में, बिंदु तक आने में कुल 9 घंटा 50 मिनट का समय लेती है, जबकि दोनों ओर पैदल जाने में वह 12 घंटा 20 मिनट का समय लेती है। दोनों ओर दौड़कर आने जाने में लगने वाला जो समय होगा वह क्या होगा? कहने का मतलब है कि कोई दूरी है, वह दूरी को पैदल भी जाएगा और दौड़ के वापस भी आएगा, मतलब हम पी से पैदल और डी से दौड़ कर, अगर ऐसा करता है तो कुल समय की बात करिए 9 घंटा 50 मिनट। अब यहाँ क्या करना है कि 9 घंटा 50 मिनट को आप 9 प्लस पचास बटे साठ यानी कि नौ पूर्णांक पाँच बटा छः घंटा लिख सकते हैं। बोलेगा कि जी सर जी लिख सकते हैं, नौ पूर्णांक पाँच बटा छः, ये पंचानवे बटा छः नहीं है, गलती से आपको मिस्टेक दिखाई दे रहा है, पाँच बटा छः। इसको आप नौ छः चौवन और पाँच उनसठ बटा छः घंटा भी लिख सकते हैं पूर्णांक तोड़ के। तो हम लिख लेते हैं डायरेक्ट तोड़ के ही उनसठ बटा छः घंटा। लेकिन बोला गया है कि इसी दूरी को अगर वह दोनों ओर पैदल जाता है, दोनों ओर पैदल मतलब जाएगा भी पैदल आएगा भी पैदल, तो समय ले रहा है 12 घंटा 20 मिनट। तो 12 घंटा 20 मिनट को आप ऐसे लिखिए, 12 और प्लस 20 मिनट को घंटा में कन्वर्ट कीजिए, 60 से डिवाइड बीस से साठ, यानी कि बारह पूर्णांक एक बटा तीन तोड़ेंगे तो बारह ते छत्तीस एक सैंतीस बटा तीन, कितना घंटा हुआ, ये हो गया कितना, सैंतीस बटा तीन घंटा। अब यहाँ से ध्यान देंगे, इसको इक्वेशन 1 मान लेते हैं, इसको इक्वेशन 2 मान लेते हैं। इक्वेशन 2 में देखिए जोड़िएगा तो ये टू पी निकलेगा, टू पी बराबर सैंतीस बटा में तीन।
सैंतीस बटा तीन ये आ गया। यहाँ से अगर हम सिर्फ पी की बात करें तो ये दो इधर चलाएगा, यानी कि सैंतीस बटा छः, मतलब पैदल जाने में सिर्फ सैंतीस बटा छः घंटा लगता है। हमको बताना है दोनों ओर दौड़ कर आने में, यानी कि डी का मान चाहिए और दोनों ओर का बात क्या है तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, कुछ नहीं, पी का मान इधर रख देंगे। तो समीकरण एक में यदि हम पी का मान रखते हैं तो सैंतीस बटा छः प्लस डी बराबर उनसठ बटा छः, तो डी बराबर हो जाएगा उनसठ बटा छः में से सैंतीस बटा छः माइनस कीजिएगा, छः छः का एलसीएम छः, उनसठ में से सैंतीस, नौ में सात गया दो, ये दो, बाईस बटा छः। ये किसका मान आ गया, डी का। लेकिन करना क्या है, इसको जाना भी है दौड़ के और आना भी है दौड़ के, यानी कि डी प्लस डी निकालना है, मतलब इसको दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू डी मतलब दो गुने बाईस बटा छः, दो के पारा में दो तिहाई छः। जब इसको काटिएगा उसके बाद बाईस में तीन से डिवाइड किएगा तो सात, तीन सते इक्कीस, तीन सते इक्कीस, एक बटा तीन, ये सात घंटा और एक बटा तीन को मिनट में बदलेंगे तो साठ से मल्टीप्लाई, काटेंगे तो बीस मिनट आ जाएगा, यानी कि सात घंटा बीस मिनट का समय लेगा, ऑप्शन चार। थोड़ा समझा करके बताएं, इसलिए ये सब लिखना जरूरी है ताकि आपको समझ में आए, तो कोई बड़ी बात नहीं है, सो इजी प्रश्न है, मन ही मन चाहे तो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं डियर अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, प्रश्न संख्या 98 क्या लिखा गया है, तो प्रश्न संख्या 98 में लिखा गया है किसी वस्तु को चार परसेंट एवं आठ परसेंट के लाभ पर बेचने पर प्राप्त मूल्य का अंतर तीन रुपया है, तो विक्रय मूल्य का अनुपात लीजिए। विक्रय मूल्य का अनुपात पूछा है S P one S P two. हम यह मान के चलते हैं कि सी पी जो है वह सौ परसेंट सौ है, अगर चार परसेंट के लाभ पर बेचेंगे तो एक सौ चार होगा, अगर हम आठ परसेंट के लाभ पर बेचेंगे तो एक सौ आठ होगा। हमको मूल्य में तीन का अंतर इसे कोई लेना देना ही नहीं है, इसको काट दीजिए तो ये आ जाएगा संतावन, ये आ जाएगा चौवन। और कोई कटेगा क्या? नहीं नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, ये आ जाएगा आपका बावन, ये आ जाएगा चौवन। फिर से काटेंगे तो ये आ जाएगा छब्बीस, ये आ जाएगा सत्ताईस। मतलब करेक्ट आंसर जो होगा छब्बीस अनुपात सत्ताईस, ऑप्शन दो में। तो इजी है, वो जो मूल्य में अंतर तीन लिखा गया है विक्रय मूल्य में, इसका कोई मतलब नहीं बनता, वो फंसाने के लिए दिया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने 99। 99 में दिया गया है कि सरल कीजिए, मतलब सरा दीजिए इसको। अब तो इजी बात है, इसको सरल नहीं कर सकते आप तो क्या कर सकते हैं जिंदगी में, ये नहीं कर सकते हैं आप, बिल्कुल कर सकते हैं। सॉरी ये स्क्वायर है, स्क्वायर और ये ए भी स्क्वायर है।
थ्री वाई का स्क्वायर यानी कि नाइन वाई स्क्वायर प्लस में x square minus four y square. सभी को पता है कि वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर वाला आपस में जोड़ घटाव कर सकते हैं। नौ में से चार गया पाँच वाई स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर। ऐसा कहीं पे आपको नजर आना चाहिए, या तो पाँच y square plus x square होना चाहिए, या इसी को हम पलट करके हम एक्स स्क्वायर प्लस में पाँच वाई स्क्वायर लिख सकते हैं। ऐसा इसीलिए क्योंकि ए बी सी डी में पहले एक्स आता है तब वाई आता है। तो करेक्ट आंसर इज चार। किसी को कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए डियर लास्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या हंड्रेड। प्रश्न संख्या हंड्रेड में क्या लिखा गया है कि पानी के टंकी के पेंदे में दो छिद्र हैं। पहला छिद्र भरी टंकी को आठ मिनट में और दूसरा छिद्र बारह मिनट में खाली कर सकता है। यदि पानी समान दर से बाहर निकलता है तो दोनों छिद्र मिलकर उसी भरी टंकी को कितने मिनट में खाली कर देगा? उस टंकी में पानी है कितना, पहले इसको हम पता करते हैं। पता करने के लिए क्या करेंगे, मान लेते हैं टंकी ए है जिसमें छेद है, माइनस कर दी, निकलने वाला है, आठ मिनट में खाली। एगो टंकी बी है, ये भी निकलने वाला है, बारह मिनट में खाली। ऐसा करते हैं कि ये दोनों का एलसीएम ले लेते हैं चौबीस, तो ये टंकी का क्षमता आ गया। अब ये जो निकालेगा तो चौबीस में आठ से डिवाइड करेंगे, तीन के हिसाब से निकालेगा और ये निकालेगा दो के हिसाब से। पूछा गया है दोनों छिद्र मिलकर उस टंक भरी टंकी को कितना मिनट में खाली कर देगा। ये चौबीस लीटर भरा हुआ है, दोनों मिल गया तो तीन आ दो पाँच के हिसाब से करेगा खाली। पाँच चौका बीस, चार बच जाएगा और ये ऐसे चार पूर्णांक चार बटे पाँच मिनट में खाली। ऑप्शन दो इज करेक्ट. उम्मीद है डियर बात समझ में आ गया होगा। चलिए डियर आज के लिए इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास में।